आप सबको याद होगा इस साल मार्च नौ को भारत से एक ब्रह्मोस मिसाइल मिसफायर होकर सुपरसोनिक स्पीड में एक सौ चौबीस किलोमीटर पाकिस्तान के अंदर जा गिरी थी। उस समय खुशी की बात यह रही कि वो ब्रह्मोस मिसाइल आर्म्ड नहीं थी, यानी उसके ऊपर कोई वॉरहेड नहीं लगा हुआ था, जिसके कारण पाकिस्तान को ज्यादा नुकसान नहीं उठाना पड़ा। पाकिस्तान ने उस समय काफी कोशिश की थी कि क्योंकि ब्रह्मोस मिसाइल अपने साथ न्यूक्लियर वॉरहेड्स को ले जाने में सक्षम है, इसलिए इस घटना को इंटरनेशनल लेवल के ऊपर उठाया जाए और भारत को इरिस्पॉन्सिबल न्यूक्लियर स्टेट के रूप में पूरी दुनिया में प्रदर्शित किया जाए। पाकिस्तान ने यह मुद्दा पूरी दुनिया के सामने उठाया कि भारत में न्यूक्लियर वेपन्स बिल्कुल भी सेफ हाथों में नहीं है, लेकिन अमेरिका, रशिया और इवन पाकिस्तान के आयरन ब्रदर चाइना ने भी इस इंसिडेंट के ऊपर भारत को टारगेट नहीं किया। ये ब्रह्मोस मिसाइल मिसफायर वाली जो घटना हुई थी उसके बाद से आशंका जताई जा रही थी कि पाकिस्तान के हाथ ब्रह्मोस मिसाइल के पार्ट्स लग गए हैं और अब पाकिस्तान उन पार्ट्स को डिक्रिप्ट करके ब्रह्मोस मिसाइल के बारे में ज्यादा से ज्यादा इन्फॉर्मेशन गैदर करने की कोशिश करेगा। चाइना के लिए कहा जाता है कि उसने भी इसी तरह से रशियन, जर्मन और विदेशी हथियारों को डिक्रिप्ट करके उनकी रिवर्स इंजीनियरिंग करके अपने खुद के कई सारे हथियार बनाने की टेक्नोलॉजी हासिल की है। देखा जाए तो ब्रह्मोस मिसाइल भारत के सबसे लीथल हथियारों में से एक मानी जाती है। इसकी कैपेबिलिटीज के कारण ही भारत ने इसको फर्दर डेवलप करके लैंड, सी और एयर तीनों प्लेटफॉर्म से लॉन्च करने में सक्षम बनाया है और अब इसकी रेंज को एक्सटेंड करके पाँच सौ किलोमीटर से ज्यादा दूरी तक मार करने में इसको सक्षम बनाया जा रहा है। ऐसे में ये भारत के लिए भी अच्छी खबर नहीं होती अगर ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल के मैकेनिज्म और इसकी टेक्निकलिटीज के बारे में पाकिस्तान को पता चलता। इस video में हम ये डिस्कस इसलिए कर रहे हैं क्योंकि इसी से रिलेटेड एक बड़ी अपडेट सामने निकल कर आ रही है। रेफरेंस के लिए आपकी स्क्रीन के ऊपर इंडियन डिफेंस रिसर्च के आर्टिकल का स्क्रीनशॉट है, जिसके मुताबिक पाकिस्तान के मिलिट्री ऑफिशियल्स और इंजीनियर्स ने भारत की ब्रह्मोस मिसाइल का मलबा और पार्ट्स इकट्ठे करके उसको डिक्रिप्ट करने की कोशिश की थी, लेकिन पाकिस्तान अपनी इस कोशिश में पूरी तरह से फेल हो गया है। खबर निकल कर आ रही है कि पाकिस्तान के डिफेंस इंजीनियर्स कोशिश कर रहे थे कि उनको किसी भी तरह ब्रह्मोस मिसाइल का ऑनबोर्ड डेटा मिल सके, जिसको एक्सेस करने के बाद वो ब्रह्मोस मिसाइल के बारे में पता लगा सकें कि क्या ये मिसाइल सच में मिसफायर हुई थी या फिर भारतीय सेना के रोग एलिमेंट्स ने इसको जानबूझकर फायर किया था। लेकिन पाकिस्तान अपनी इस कोशिश में पूरी तरह से नाकाम रहा। खबर निकल कर आ रही है कि ब्रह्मोस मिसाइल जब पाकिस्तान की एयर स्पेस में एंटर हुई थी, उसने मिड एयर यानी हवा में ट्रेवल करते दौरान अपने सेल्फ डिस्ट्रक्ट मैकेनिज्म को एक्टिवेट कर लिया था और मिसाइल ने हवा में ही अपने आप को डिस्ट्रॉय कर लिया था, जिस वजह से जो पार्ट्स पाकिस्तान के अंदर गिरे थे उनसे अब कोई भी डेटा एक्सेस नहीं किया जा सकता है। इस वजह से पाकिस्तान के एनालिस्ट और डिफेंस एक्सपर्ट्स ये मानकर चल रहे हैं कि भारत ने बिना एक्सप्लोजिव्स के ये ब्रह्मोस मिसाइल पाकिस्तान के एयर डिफेंस सिस्टम को चेक करने के लिए जानबूझकर फायर की थी, ताकि भारत ये सुनिश्चित कर सके कि पाकिस्तान ने जो चाइना से नए एयर डिफेंस सिस्टम्स परचेज किए थे, क्या वो ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल को ट्रैक, ट्रेस और डिटेक्ट कर पाते हैं या फिर नहीं। पाकिस्तान का तो कहना है कि उसने भारत की ब्रह्मोस मिसाइल को डिटेक्ट कर लिया था, लेकिन पाकिस्तान अभी तक यह नहीं बता पाया कि ये मिसाइल इंडिया में कौन सी पिन पॉइंट लोकेशन से मिसफायर की गई थी। पाकिस्तान को तो इस इंसिडेंट के चौबीस घंटों के बाद पता चला था कि आसमान से जो मलबा गिरा है वो भारत द्वारा मिसफायर की गई ब्रह्मोस मिसाइल का था। वो भी तब पता चला जब लोकल्स ने पुलिस को इसके बारे में रिपोर्ट किया। पाकिस्तान अब इस बात से नर्वस है कि चाइना से परचेज किए गए उसके नए एयर डिफेंस सिस्टम्स भारत की ब्रह्मोस मिसाइल को रोकने में बिल्कुल भी सक्षम नहीं है और इसका पाकिस्तान को भारत के साथ युद्ध के दौरान बड़ा खामियाजा भुगतना पड़ सकता है। खैर, ये डिबेट तो चलती रहेगी, लेकिन आपको क्या लगता है कि क्या ये मिसाइल सच में भारत से मिसफायर हुई थी या फिर ये मिसाइल पाकिस्तान के एयर डिफेंस सिस्टम्स को चेक करने के लिए जानबूझकर फायर की गई थी? नीचे कमेंट करके अपनी राय जरूर बताएं।